नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको गर्मियों के लिए एकदम स्टाइलिश और कंफर्टेबल प्लाजो पैंट शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए मैंने ये प्लेन कपड़ा दो मीटर लिया है। इसमें हम बॉर्डर लगाएंगे तो उसके हिसाब से हमें मिक्स एंड मैच कपड़ा लेना है। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारा फैब्रिक कलेक्शन परचेज़ करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर हमें व्हाट्सअप करें। अब इस दो मीटर फैब्रिक को कैसे फोल्ड करना है, देखिए यहाँ मैं पेपर पर आपको दिखा रही हूँ। मान लीजिए ये हमारा कपड़ा है, ये कपड़े की पूरी लंबाई है। पहले इसे इस तरीके से फोल्ड करें लंबाई में, फिर इसे इस तरीके से चौड़ाई में फोल्ड करें। अब इसके फोर फोल्ड हो चुके हैं। अब जैसे मैंने दिखाया है कपड़े को भी सेम इसी तरीके से हमें फोल्ड करना है। अब प्लाजो की कटिंग से पहले हमें ये मेज़रमेंट्स निकालनी है। देखिए यहाँ जो वेस्ट लाइन है वो है थर्टी फोर, उसमें हमें टू इंच लूजिंग देनी है। अब यहाँ पूरे प्लाजो में मैं आठ कलियाँ लगाऊंगी, इसलिए थर्टी सिक्स को हमें आठ से डिवाइड करना है। यहाँ साढ़े चार इंच मेज़रमेंट आ रही है। साढ़े चार में हमें दोनों साइड आधा आधा इंच इस तरीके से एक इंच एक्स्ट्रा सिलाई का लेना है। ये मेज़रमेंट आ रही है साढ़े पाँच इंच। अब इस तरीके से जो भी वेस्ट लाइन है उसकी साइज़ निकालें। अब देखिए यहाँ पर कपड़े को मैंने फोर फोल्ड कर लिया है, जैसे मैंने पहले पेपर पर दिखाया था। अब यहाँ पर पहले हम आधा इंच सिलाई का छोड़ देंगे। उसके बाद जो प्लाजो की लेंथ है वो मेज़र करनी है। प्लाजो की लेंथ है यहाँ पर थर्टी सेवन इंच। थर्टी सेवन में भी हम आधा इंच सिलाई का ऐड करेंगे। दोनों तरफ इस तरीके से मैंने सिलाई का एक्स्ट्रा रखा है। ये थर्टी सेवन एंड हाफ पे मैंने लंबाई में मार्क कर लिया है। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो हम बाद में कट कर लेंगे। अब कलियों वाले प्लाजो के लिए हम यहाँ मार्किंग करेंगे। देखिए जो मैंने साढ़े पाँच इंच मेज़रमेंट निकाली है वो हमें एक साइड इस तरीके से मार्क करनी है। अब इसके ऑपोजिट साइड हम इस तरीके से फिर से साढ़े पाँच इंच पे मार्क करेंगे। अब इन दोनों मार्क्स को हमें इस तरीके से ए शेप में मिलाना है। अब इसकी कटिंग कर लें।
अब कटिंग करने के बाद देखिए ये स्लांट वाली साइड है जो हमने बीच में से कट किया है, ये दोनों साइड के स्लांटिंग लाइंस हैं और ये सीधी लाइंस हैं। जब हम प्लाजो को जोड़ेंगे तो जो कपड़े के सीधे साइड हैं वो हमें आमने सामने रखने हैं और जोड़ने हैं। इस तरीके से पहले हमें दो दो कलियां एक साथ जोड़नी है। देखिए इस तरीके से यहाँ प्लाजो में नीचे वॉल्यूम भी आएगा। दो दो कलियां जोड़ के फिर उनको भी इस तरीके से यहाँ स्लांटिंग लाइन में जोड़ना है। तो इस तरीके से एक पैनल के लिए हम चार चार कलियां एक साथ जोड़ लेंगे। देखिए यहाँ मैंने चारों कलियां जोड़ ली है। दूसरे पैनल के लिए भी हम इसी तरीके से चार कलियां जोड़ेंगे। अब देखिए इसको इस तरीके से फोल्ड कर लें। जो दूसरा पैनल है उसको भी इस तरीके से फोल्ड करें। अब जो खुली हुई साइड है वहाँ पर हमें क्रॉच लाइन की कटिंग करनी है। यहाँ क्रॉच लेंथ हम 12 इंच लेंगे। 12 इंच तक इस तरीके से बिल्कुल सीधा मार्क कर रहे हैं और उसे बाहर की तरफ से इस तरीके से एल शेप में मार्क करें। ये करीब 3 इंच चौड़ा है। अब यहाँ पर हमें क्रॉच का शेप देना है और इसकी कटिंग करनी है। कलियां जोड़ने के बाद देखिए प्लाजो में अच्छा सा वॉल्यूम आ चुका है। अब हम पहले इस प्लाजो की जो लेंथ ली है, देखिए इस तरीके से बीच में से लेंथ मेज़र कर लें। यहाँ 38 मैंने ली है, तो यहाँ साइड में भी हमें 38 पे मार्क करना है। देखिए यहाँ करीब डेढ़ से पौने दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा आएगा। तो इसको इस तरीके से हमें गोलाई में मार्क करना है। अब जितना आप यहाँ से कट कर रहे हैं इसके सामने वाली साइड भी इतना ही हमें मार्क करना है। यहाँ भी सेम मार्किंग कर लें और इस तरीके से इस प्लाजो को हल्की सी गोलाई वाले शेप में कटिंग करें। देखिए प्लाजो की मैंने इस तरीके से गोलाई में कटिंग कर ली है। अब यहाँ पर हम चौड़ा बॉर्डर लगाएंगे। इसके लिए मैंने ये दो अलग-अलग प्रिंट की स्ट्रिप ली है। ये करीब 3 इंच चौड़ी है। इन दोनों को जोड़ने से पहले बीच में हम यहाँ पर रेड कलर की ये पाइपिंग लगाएंगे। ये भी मैंने सीधी पट्टी ली है, इसको डबल फोल्ड करके यहाँ बिल्कुल किनारी पर सिलाई करें। सिर्फ पाइपिंग जितना ही कपड़ा बाहर दिखना चाहिए। देखिए इस तरीके से यहाँ मैंने पाइपिंग लगा ली है। जैसे हम डोरी वाली पाइपिंग बनाते हैं सेम उसी तरीके से। अब इन दोनों को यहाँ बीच में से जोड़ दें। देखिए इस तरीके से ये चौड़ा बॉर्डर तैयार हो चुका है।
अंदर की तरफ से यहाँ से मैंने ओवरलॉक कर लिया है। अब इस बॉर्डर के एक साइड हम यहाँ पर ये कॉटन लेस लगाएंगे। ये अभी काफ़ी ट्रेंड में चल रही है। देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर ये चौड़ा बॉर्डर लगाया है। अब पूरी गोलाई में हमें इस चौड़े और स्ट्रेट बॉर्डर को यहाँ सेट करना है। इसके लिए मैंने प्लाजो को उल्टा रखा है, बॉर्डर को भी हम उल्टा रखेंगे। इसे यहाँ पर हम स्टिच करेंगे। इस पट्टी को बिल्कुल हल्के हाथों से खींचते जाएं और पूरे प्लाजो के एक पैनल पर यहाँ पहले इसे स्टिच कर लें। अब हम इसको आगे की तरफ घुमा देंगे। अब देखिए ये प्लाजो पूरा सर्कुलर है और बॉर्डर पूरा स्ट्रेट है, तो इसे अच्छे से सेट करने के लिए पहले इसे आयरन कर लें। देखिए इस तरीके से आप आयरन करेंगे तो जो बॉर्डर की गोलाई है वो अच्छे से यहाँ पर सेट हो जाएगी। अब हम किनारी पर फिर से सिलाई करेंगे और इस बॉर्डर को यहाँ पर तैयार करेंगे। देखिए पूरी गोलाई पर ये स्ट्रेट बॉर्डर हमारा सफाई के साथ लग चुका है। दोनों पैनल्स इस तरीके से तैयार कर लें। देखिए दो मीटर में काफ़ी अच्छा वॉल्यूम आ रहा है इस प्लाजो में। अब प्लाजो के दोनों पैनल सामने सामने रखकर और क्रॉच लाइन को जोड़ दें। दोनों क्रॉच लाइंस को जोड़ने के बाद अब हमें क्रॉच को बंद करना है। प्लाजो के दोनों साइड अच्छे से मिलाकर इस तरीके से वी शेप में स्टिच करें और क्रॉच लाइन को बंद करें। अब यहाँ ऊपर वेस्ट लाइन पर हम एक सीधी पट्टी लगाएंगे। वेस्ट लाइन के हिसाब से मैंने इसे कट कर लिया है। अब उल्टे साइड में से हमें स्टिच करना है। देखिए प्लाजो को सीधा करके अब इस पट्टी को बाहर की तरफ निकालें। क्रॉच लाइन के बिल्कुल बीच में यहाँ पर मैंने ये नाड़े के लिए होल रखा है। आप यही होल प्लाजो के साइड में भी रख सकते हैं।
अब इसे बाहर की तरफ इस तरीके से घुमाएं और पूरे में फोल्ड करके और स्टिच करें। इस पट्टी को चौड़ाई में आधा इंच जितना ही फोल्ड करें। सिर्फ दो मीटर के कपड़े में से आप इस तरीके से ये स्टाइलिश बॉटम घर पर ही बना सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही नए नए डिज़ाइंस के लिए आप मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you watching for this video.